Hey guys, welcome back to our channel Adventurer Brothers. आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कैसे सिर्फ तीन हजार रुपए में Rishikesh, Dehradun, Mussoorie और dhanaulti सभी places आप कैसे एक्सप्लोर कर सकते हो, यानी आप कैसे बहुत कम बजट में इन सभी चारों places में घूमने जा सकते हैं। मैं इस वीडियो में अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा और मैं आपको minimum budget with maximum comfort के आधार पर फुल टूर प्लान बताने जा रहा हूं। बेहद कम बजट में चारों places को तीन से चार दिन में घूम सकते हैं। देखिए अब बात करते हैं इस फुल टूर को कैसे करें। आपको Rishikesh अर्ली मॉर्निंग पहुंचना होगा। अगर आप delhi से आते हैं तो ऑब्वियसली आप अर्ली मॉर्निंग Rishikesh पहुंच जाएंगे। डे वन आपको Rishikesh में ही बिताना है। इस पूरे दिन आप Rishikesh को एक्सप्लोर कर सकते हैं। Rishikesh में आप राम झूला, Laxman झूला घूम सकते हैं, rafting कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, नीरगढ़ वाटरफॉल में एंजॉय कर सकते हैं, नीलकंठ महादेव मंदिर के दर्शन कर सकते हैं और इसके अलावा कुछ दूसरी साइट्स भी विजिट कर सकते हैं। एक दिन में पूरे Rishikesh के आसपास की सभी साइट्स को बहुत आसानी से कवर कर पाएंगे। नाइट स्टे आपको Rishikesh में करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। शाम तक Rishikesh को घूमने के बाद Rishikesh से Dehradun की ओर निकल पड़िए। Rishikesh से Dehradun के बीच की दूरी करीब तैंतालीस किलोमीटर है, जिसमें करीब एक घंटा मात्र आपको समय लगेगा और आप Dehradun पहुंच जाएंगे। नाइट स्टे आपको Dehradun में ही करना होगा। Dehradun में होटल सात सौ से आठ सौ में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। ये होता है आपका डे वन का प्लान। नेक्स्ट डे यानी कि सेकंड मॉर्निंग उठेंगे तो इस पूरे दिन आप Dehradun को एक्सप्लोर और एंजॉय करिए। Dehradun में बहुत सारी जगह हैं जहां आप घूमने जा सकते हैं। Dehradun में Sahastradhara घूमने जा सकते हैं, रोबर केव जा सकते हैं, FRI देखने जा सकते हैं। एक दिन आप Dehradun में बिताएं, आफ्टरनून तक आप पूरे Dehradun को एक्सप्लोर कर पाएंगे। अब आपको उस दिन Dehradun से mussoorie की ओर निकल जाना होगा। Dehradun से mussoorie की दूरी मात्र तैंतीस किलोमीटर है। इस तैंतीस किलोमीटर की जर्नी में आप हिमालय पर्वत के खूबसूरत व्यूज को एंजॉय करेंगे। पूरी जर्नी आप एंजॉय करते हुए आप आसानी से mussoorie पहुंच जाएंगे, यानी डे सेकंड की इवनिंग में आप mussoorie में मौजूद होंगे। इस पूरे टूर को आपको करना कैसे है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। नाइट स्टे आपको डे सेकंड का mussoorie में करना होगा। पहाड़ों की रानी mussoorie जाना जाता है अपने बहुत खूबसूरत व्यूज के लिए। डे थर्ड में आप mussoorie को एक्सप्लोर करने जा सकते हैं। mussoorie को एक्सप्लोर करने के लिए बहुत सारी जगहें हैं। आप वहां के केम्प्टी फॉल जा सकते हैं, Mall Road जा सकते हैं, कंपनी गार्डन जा सकते हैं, लाल टिब्बा जा सकते हैं। कुछ लोकल आसपास की साइट्स को विजिट करने के बाद mussoorie से आप dhanaulti की तरफ निकल सकते हैं। साइट सीइंग को एंजॉय करते करते आप dhanaulti पहुंच जाएंगे। mussoorie से dhanaulti का डिस्टेंस मात्र सत्तावन किलोमीटर है।
दो से ढाई घंटे में आप dhanaulti पहुंच जाएंगे। mussoorie से dhanaulti तक का जो रास्ता है वो बहुत खूबसूरत है। इस पूरी जर्नी में बहुत सुंदर, बहुत ही शानदार नज़ारे दिखेंगे। इन सभी नज़ारों को एंजॉय करते हुए आप dhanaulti पहुंचेंगे। तो डे थर्ड में आपको dhanaulti में ही नाइट स्टे करना होगा। dhanaulti में भी होटल बहुत महंगे नहीं है, 500 से 1000 तक में आपको बहुत अच्छे रूम मिल जाएंगे। dhanaulti नाइट स्टे करने के बाद डे फोर्थ में आप dhanaulti के लोकल साइट्स को विजिट करने जा सकते हैं। वहां पर आप सुरकंडा देवी मंदिर दर्शन करने जा सकते हैं, इको पार्क जा सकते हैं, टेहरी डैम देखने जा सकते हैं, देवगढ़ फोर्ट देखने जा सकते हैं, 10 अवतार मंदिर के दर्शन करने जा सकते हैं। तो इस तरह से डे फोर्थ dhanaulti एंजॉय करने के लिए काफी है। तो नाइट स्टे दोबारा dhanaulti में कर सकते हैं, क्योंकि इवनिंग में ही आप सारी साइट सीइंग्स को कवर कर पाएंगे। और नाइट में dhanaulti से रिटर्न होना या आगे निकलना एक सेफ ऑप्शन नहीं है। तो नाइट स्टे आप डे फोर्थ भी आप dhanaulti में कर सकते हैं। dhanaulti की खूबसूरती वाकई में काबिले तारीफ है। dhanaulti में दो रात रुकना एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। जो नज़ारे आप dhanaulti में देखेंगे वो शायद आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेंगे। डे फोर्थ में भी आप नाइट स्टे dhanaulti में कर लेते हैं तो ज्यादा अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो अब आगे बात करते हैं टोटल कितने दिन का टूर रहेगा। मैं आपको बता देता हूँ करीब चार दिन का ये टूर रहेगा। अब बात करते हैं ये टूर आपको करना कैसे है। देखिए ऑप्शन दो है। पहला ऑप्शन है बस कर लीजिए, वहाँ के लोकल ट्रांसपोर्ट यूज कर लीजिए, लेकिन ये मिनिमम बजट के कैटेगरी में फिट बैठता है, मैक्सिमम कंफर्ट की कैटेगरी में फिट नहीं बैठता है। दूसरा ऑप्शन है ट्रेन, उससे आपको हरिद्वार पहुंचना होगा, वहां से आप लोकल टैक्सी बस को यूज कर सकते हैं। ये ऑप्शन मैक्सिमम कंफर्ट की कैटेगरी में तो फिट है, लेकिन मिनिमम बजट की कैटेगरी में फिट नहीं बैठता है, क्योंकि on the spot taxi hire करना बहुत ज्यादा कॉस्टली हो जाएगा। मेरे हिसाब से जो सबसे बढ़िया ऑप्शन है वो है रेंटेड टैक्सी। अब सवाल ये उठता है रेंटेड टैक्सी तो बहुत ज्यादा कॉस्टली है, लेकिन आप मेरे बताए प्लान के अकॉर्डिंग इसको करते हैं तो बहुत कम बजट में इस ट्रिप को एंजॉय कर पाएंगे। वो कैसे होगा, अब बात करते हैं इस टूर को करना कैसे है। देखिए अगर आप स्टूडेंट हैं, तीन या चार दोस्त हैं, तो शेयरिंग में इस टूर को कर सकते हैं। और इस पूरे टूर में तीन रात का होटल का खर्चा मात्र पच्चीस सौ रुपए के अराउंड आएगा, इससे ज्यादा नहीं आएगा। अगर आप सर्चिंग कर लेते हैं तो सर्च करने का टैलेंट आपके अंदर है तो आप आसानी से पच्चीस सौ में तीन रात का स्टे कर पाएंगे। फूड का एक्स्ट्रा लगा लेते हैं, एक बंदे का तीन से चार दिन का फूड का कॉस्ट एक हजार रुपए से बारह सौ रुपए बैठ जाएगा और तुम्हारा ट्रांसपोर्ट का खर्चा तीन हजार रुपए बैठ जाएगा। आपका ग्रैंड टोटल सिक्सटी सेवन हंड्रेड बैठ रहा है। आप सात हजार मानकर चलिए। चार बड़े बड़े places घूमकर यानी आपके घर से पूरे हिल स्टेशन तक मात्र सिक्सटी सेवन हंड्रेड में, जिसमें ट्रांसपोर्ट, खाना और रहना सब कुछ इंक्लूड रहेगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक शेयर करें। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट भी कर लीजिएगा, ना भी अच्छी लगे तो क्या पसंद नहीं आया वो भी हमें कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, उसका मैं जवाब जरूर दूंगा। तो जल्दी से जल्दी बहुत सारे कमेंट करिए। अभी के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।